नमस्कार साथियों, NewsClickin में हम आपका स्वागत करते हैं। हमें पता भी नहीं चलता, लेकिन जीवन शैलियों के बदलने से भाषाओं का स्वरूप बदलता रहता है। लेकिन फिर भी भारत में हिंदी की एक राजनैतिक हैसियत है, साथ ही साथ वह जनसंपर्क की सबसे सशक्त माध्यम है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं Janwadi Lekhak Sangh के संयुक्त महासचिव और देशबंधु कॉलेज के एसोसिएट प्रोफेसर संजीव कुमार।
धन्यवाद।
तो सर, इस पे बात करने से पहले आज अमित शाह के वक्तव्य से शुरुआत करते हैं। उनका कहना है कि अनेक भाषाएं अनेक बोलियां, कई लोगों को लगता है कि यह देश के लिए बोझ है। भाषाएं अनेक बोलियां हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत हैं, परंतु जरूरत है कि देश की एक भाषा हो जिसके कारण विदेशी भाषाओं को जगह ना मिले। क्या आपको लगता है कि भाषाओं का स्वरूप ऐसा होता है? क्या ऐसे भाषाओं का स्वरूप होता है तो ज्ञान का माध्यम बन पाती हैं?
देखिए, अमित शाह के इस वक्तव्य में मैं दो हिस्से देखता हूं। जो पहला हिस्सा है उसमें वो विविधता का सम्मान कर रहे हैं।
हम्म,
सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि इस विविधता का सचमुच उनकी आइडियोलॉजी कोई सम्मान करती है? क्योंकि हमने ये नहीं देखा कि भाषा के मामले में ही नहीं, किसी भी और मामले में जो विविधता है हमारे देश की, उसके प्रति कहीं भी वो सजग हों। वो एकरूपता की बात करते हैं और हम जानते हैं कि भारत में एकता एकरूपता से हासिल नहीं की जा सकती, वह विविधता से ही हासिल की जा सकती है। तो सबसे पहली बात तो ये कि आ, जिस विविधता का वो सम्मान करते हुए दिख रहे हैं उसका सचमुच सम्मान करें, हम उनसे ये आशा करते हैं। दूसरा सवाल कि अपने वक्तव्य के बाद के हिस्से में वो ये कहते हैं कि विदेशी भाषा न रहे इसलिए हमें एक भाषा की ज़रूरत है।
हम्म,
कौन सी विदेशी भाषा है? जाहिर है वो अंग्रेजी को रेखांकित करना चाहते हैं, तो फिर अंग्रेजी ही क्यों नहीं कहा?
हम्म, हम्म,
ये विदेशी शब्द क्यों आया है? ये बताता है कि उनकी विचारधारा क्या है। वो असल में देशी और विदेशी का टकराव खड़ा करना चाहते हैं। सच्चाई ये है कि अंग्रेजी शब्द का इस्तेमाल करके वो ये कह सकते थे कि चूंकि वो जनभाषा नहीं है, बहुत ज़्यादा लोग उसको नहीं समझते हैं, इसलिए हमको एक भाषा की ऐसी ज़रूरत है जो अंग्रेजी को अपदस्थ कर सके, उसको प्रतिस्थापित कर सके और वो जनभाषा की अपनी भूमिका निभा सके।
हम्म,
ऐसा उन्होंने नहीं कहा।
हम्म,
इससे पता चलता है कि उनके वक्तव्य की जो स्पिरिट है वो वो नहीं है जो कि वो पहले वाक्य में कहना चाह रहे हैं।
हम्म, हम्म, कहना चाह रहे थे। मेरा दूसरा सवाल है कि अगर हम राजनीति की ही भाषा देख लें आम समय में, इस समय में, और मीडिया की भी भाषा देख लें, तो उन जब वो स्थानीय भाषा या हिंदी के रूप में उभर के आती हैं तो उनके संदर्भों से तार्किकता गायब लगती है, वैज्ञानिकता गायब लगती है, जनवाद गायब लगता है, न्याय जैसे मूल्य गायब लगते हैं, जैसे कि अमित शाह के इस वक्तव्य में दिखा जब वो जनता से जुड़ने की कोशिश करते हैं। तो क्या ऐसा हो गया है कि जब जनता से हम जुड़ने की कोशिश करते हैं स्थानीय भाषाएं जैसे कि हिंदी है, तो उनकी ताकत कमजोर हो गई है, उसमें वो सक्षम नहीं है, वो बस भावुकता का माध्यम बनना चाहती हैं, भावुक तरीके से वहां पहुंचना चाहती हैं, जैसे कि नफरत पैदा कर दिया ऐसे वक्तव्य से और लोगों से जुड़ गए, जैसे कि आम अमूमन राजनीति में होता है।
ध्रुवीकरण करने के लिए उसका इस्तेमाल करें।
हाँ हम्म।
नहीं, मैं इसको इस तरह से देखता हूँ अजय कि भाषा अपने आप में कुछ भी नहीं है।
हम्म हम्म।
या या मैं थोड़ा सा अपने को सुधार करूं तो मैं कहूँगा कि भाषा भी है, उसका भी उसका भी अपना एक ढांचा होता है और उस ढांचे के भीतर भी लोकतांत्रिक मूल्य हैं या नहीं हैं, ये हमें देखना होगा।
हम्म हम्म, बिल्कुल।
लेकिन भाषा जिस मकसद से इस्तेमाल की जाती है उस मकसद को देखने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
अब चूंकि हिंदी या तमाम स्थानीय बोलियां जनता के ज़्यादा बड़े हिस्से में पहुंच सकती हैं, इसलिए जो ध्रुवीकरण करने वाली ताकतें हैं वो उनका बहुत चालाक इस्तेमाल करती हैं।
हम्म हम्म।
पर उसी हिंदी में ऐसा कंटेंट, ऐसी अंतर्वस्तु भी तो आती है जिसको हम जनवादी अंतर्वस्तु कह सकते हैं, जिसे हम प्रगतिशील अंतर्वस्तु कह सकते हैं, जिसे हम लोकतांत्रिक कह सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इसका मतलब ये हुआ कि उस भाषा के अलग अलग तरीके के इस्तेमाल हो सकते हैं और जो प्रतिगामी ताकतें हैं वो उनका अपने संकीर्ण मकसद के लिए इस्तेमाल कर ले जाती हैं।
हम्म हम्म।
ये आज बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है।
हम्म।
पर मैं पलट कर कहूं कि अर्नब गोस्वामी अंग्रेजी का इस्तेमाल उसी मकसद से करते हैं या नहीं?
हम्म, बिल्कुल।
तो उनके यहाँ अंग्रेजी से वो लोकतांत्रिकता गायब हो जाती है, वो जनवाद गायब हो जाता है और कंटेंट बिल्कुल वही होता है जो कि किसी स्थानीय भाषा में विभाजनकारी ताकतें ला रही होती हैं। इसका मतलब यह है कि भाषा अंततः एक माध्यम की तरह ही आती है हमारे सामने। हाँ, इसका सवाल कि भाषा के अपने ढांचे में वैल्यूज़ किस तरह से होते हैं, उस पर थोड़ा ज़्यादा गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है कि अंग्रेज़ी का तो मैं विशेषज्ञ नहीं हूँ, लेकिन उस अंग्रेज़ी में भी आज की तारीख में ही की जगह शी का इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ रही है और उसके प्रति लोग अलग से सजग हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि उस भाषा के भी मूल ढांचे में वो मर्दानापन था जो कि गैर जनवादी है, है ना?
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और हिंदी के भी मूल ढांचे में वो है। तो अगर मर्दानापन इन जनरल हमारी संस्कृतियों की समस्या रही है, वो भाषा में झलकेगी और जो लोग उसको दूर करना चाहते हैं वो भाषा में उस स्तर पर आ, अपनी ओर से सचेत होकर अपने प्रयोगों को मांझने की कोशिश करेंगे। अब मैं आपको उदाहरण दूं कि अंग्रेजी में तो ही की जगह शी का इस्तेमाल होने लगा, हिंदी में कोई ऐसा विकल्प नहीं था, वह शब्द जेंडर न्यूट्रल है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो हिंदी में कैसे किया जाए उसको?
हम्म हम्म।
हिंदी में जाकर वो क्रियापद में होता है है ना?
बिल्कुल। हम्म।
एक लेखक जब लिखती है, लेखक जब लिखता है कहने की बजाय हम जब कहेंगे कि एक लेखक जब लिखती है तब जाकर के वो बात आ पाएगी जो कि अंग्रेजी में शी के इस्तेमाल से आती है।
हम्म हम्म। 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 बिल्कुल।
तो ये भाषा के अंदर की अपनी लड़ाई है और और हर पीढ़ी को आ, अपने नए मूल्यों के अनुरूप पहले से विरासत में मिली हुई भाषा को इस तरह बदलना होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। थोड़ा सा इसको बदल दें तो आपको लगता है कि जो ज्ञान का क्षेत्र है, ज्ञान उत्पादन का क्षेत्र है, जैसे कि मानविकी, अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, इसके जितने भी ढांचे हैं वो हिंदी से छूटते चले जा रहे हैं। इस वजह से भी होता है कि एक व्यक्ति जब अपने रोजगार के लिए या किसी भी चीज़ के लिए इन सारी चीज़ों को अध्ययन करता है और उसको उस जनता तक पहुंचना होता है, तो दरअसल वो कनेक्ट होने की जो भावना है, उसके मुहावरे नहीं उसके पास होते हैं, उनसे कनेक्ट नहीं कर पाता है। ऐसी परेशानियां भी तो देखने को मिलती हैं।
देखिए, पढ़ने लिखने की जो दुनिया है उसमें अवधारणात्मक शब्दावली का बड़ा महत्व है और वह अवधारणात्मक शब्दावली सौभाग्य या दुर्भाग्य से हमारे पास पश्चिम से ही आ रही है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो नतीजा ये होता है कि जब आप हिंदी में वो अकादमिक कार्य कर रहे होते हैं तब ऐसे शब्दों से नहीं बच सकते जो कि हिंदी के लोकप्रिय शब्द नहीं हैं, क्योंकि उनकी जड़ें हिंदी में नहीं हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन किसी एक समय में हम ये उम्मीद करते हैं कि लगातार इस्तेमाल से वो हिंदी के अपने शब्द भी लगने लगेंगे और वो हिंदी की अपनी अवधारणाएं लगने लगेंगी।
बिल्कुल।
आप ये देखिए ना कि राष्ट्रवाद कौन सा हिंदी का अपना शब्द है?
हम्म हम्म।
ये तो नेशनलिज्म के लिए एक गढ़ा हुआ हिंदी का शब्द है, लेकिन वह राष्ट्रवाद शब्द आज कितने नीचे तक पहुंचा हुआ है और किस तरह भावनाओं को उभारने के काम में आता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
हाँ? तो इसीलिए मैं ये कह रहा हूं कि अकादमिक जगत में इस तरह के अवधारणात्मक शब्द मिलेंगे और और उनका मिलना ज़रूरी है, क्योंकि उसके बगैर शायद सोचने विचारने का काम नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म
तो जैसे ही आप एक हिंदी वाले से कहते हैं कि आप इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल न कीजिए, दरअसल आपके कहने का मतलब होता है कि आप सोचने विचारने का काम मत कीजिए।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
आप रचनात्मक लेखन कर लीजिए, संस्मरण, कविताएं, कहानियां लिखिए, लेकिन आप ये सोचने विचारने वाला काम, विश्लेषण का काम मत कीजिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
मैं मुझे बहुत इसका तजुर्बा है। मेरे एक सहकर्मी मुझसे कहते थे, वो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, और वो कहते थे कि यार हिंदी में ये क्या शब्द है, नव उपनिवेशवाद, नव उदारवाद।
हम्म हम्म। बात। हम्म।
तो मैंने कहा कि मैं पलट कर आपको यह कहूँ कि ये क्या अंग्रेजी का शब्द है, नियो लिबरलिज्म, नियो कॉलोनियलिज्म, तो आप क्या जवाब देंगे इसका?
हम्म हम्म।
अब ये अवधारणाएं हैं और हिंदी में उसके लिए शब्द चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
आप मुझे इन शब्दों का इस्तेमाल करने से जब बरजते हैं तो इसका मतलब आप मुझे विश्लेषण करने से बरजते हैं।
बिल्कुल, यानी कि विशेषज्ञता की एक खास भाषा हो जाती है, थोड़ा सा हो जाती है।
भाषा हो जाती है। हाँ हाँ।
तो थोड़ा सा हम इस पे अलग आए तो क्या कहते हैं कि हम हिंदी में देखते हैं कि साहित्य बहुत अच्छा रचा जाता है, अब भी लगता है कि साहित्य आता है, ठीक है? यानी कि इसका मतलब ये है कि जो सामाजिक चीज़ों को ताने बाने को समझने की जो चीज़ें हैं वो अब भी हिंदी ठीक ठाक कर लेती है। लेकिन साहित्य का जो अगला पहलू होता है, क्योंकि हर समाजशास्त्र पहले साहित्य ही होता है, वहां पे जाकर परेशानियां, फिर उसका अर्थशास्त्र में बनने के जाके परेशानियां, फिर विज्ञान में जाके परेशानियां। तो आपको क्या लगता है कि केवल एक पूंजी का जो बाजार है, जो एक साहित्य तक सीमित हो गया है, सिनेमा तक सीमित हो गया है, सोशल मीडिया तक सीमित हो गया है, बस वहीं तक हिंदी रुक गई है?
देखिए, जब पूंजी का बाजार आप कहते हैं तो मुझे लगता है कि साहित्य को तो उससे बाहर कर दीजिए, क्योंकि वो पूंजी के बाजार का भी हिस्सा नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म
सिनेमा, सोशल मीडिया और यहाँ तक कि मुख्य धारा मीडिया, उसको आप पूंजी के बाजार में शामिल करते हैं तो इसमें सचमुच कोई दिक्कत नहीं है। पर साहित्य कितना बिक रहा है, कितना मतलब उसमें कितनी कमाई हो रही है, वो तो ज़्यादा नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म।
आ, मेरा ख्याल है कि बात ये है नहीं, बात ये है कि समाज वैज्ञानिक चिंतन हिंदी में जब भी होता है तो वो लेखक के अंदर भी अनुवाद की एक प्रक्रिया से ही होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
हम अगर कुछ लिख रहे होते हैं तो हम असल में अपने मन में अंग्रेज़ी शब्द सोच रहे होते हैं और हम उसे हिंदी में लिख रहे होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इस अनुवाद की प्रक्रिया से जो भाषा निकल रही है वो भाषा उस तरह से सीधा जुड़ नहीं पाती है लोगों से, नंबर एक।
बिल्कुल। हम्म।
और नंबर दो कि आ, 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 उसके जुड़ने की जो पूर्व शर्तें हैं वो कम से कम हिंदी के हलके में अभी पूरी नहीं हुई हैं कि वो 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 शब्दावली लोकप्रिय हो, वो शब्दावली ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के द्वारा जानी जाए।
हम्म। हम्म
इसीलिए आप देखेंगे कि कोई भी इतिहास में लिख रहा हो, राजनीति विज्ञान में लिख रहा हो, समाजशास्त्र में लिख रहा हो या लिख रही हो, तो उसकी पहली प्राथमिकता होगी कि वो अंग्रेजी माध्यम का इस्तेमाल करें।
हम्म हम्म। आपसे अंतिम सवाल कि सशक्त माध्यम तो है हिंदी राजनीतिक और जनसंपर्क के, लेकिन वो सशक्तता पैदा नहीं करती है जनता में, उस तरह का सशक्तता, उस तरह की जागरूकता। तो आपको अपने इस पूरे करियर में कैसा लगा कि हिंदी आखिरकार कैसी होनी चाहिए?
देखिए, हिंदी कई तरह की है और इसीलिए हम तो ये कहते हैं कि हम हिंदी की नहीं हिंदियों की बात करें।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कई तरह की हिंदियाँ हैं और ये जो अलग अलग तरह की हिंदियाँ हैं, ये हिंदी इन जनरल की एक खूबसूरती है।
हम्म
आप देखिए कि आ, हिंदी में अगर छायावादी साहित्य की तरफ आपकी नज़र जाए तो उसमें ऐसी ज़ुबान मिलती है जो पूरी तरह से तत्सम पर आधारित है, यानी संस्कृतनिष्ठ है, लेकिन आप उसको ये कहकर खारिज नहीं कर सकते कि ये संस्कृतनिष्ठ है इसलिए ये सांप्रदायिक है और आ, हमको तो ऐसी ज़ुबान चाहिए जो आम फहम हो, लोगों के बीच में हो।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। चाहे। हम्म हम्म।
उसकी अपनी खूबसूरती है।
खूबसूरती।
जयशंकर प्रसाद अगर लिखते हैं हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, तो उसका भी उच्चारण करने का अपना एक आनंद है।
हम्म। हम्म हम्म।
और हिंदी साहित्य के ही भीतर कम से कम उसके गद्य में ऐसी ज़ुबान मिलती है जो बिल्कुल आम फहम है, जो हिंदुस्तानी के बहुत करीब है या जिसको हम हिंदुस्तानी ही कहें, जो जिसके बारे में दुष्यंत कहते थे कि जब वो उर्दू और हिंदी दोनों अपने अपने राज सिंहासन से उतरकर चांदनी चौक की गलियों में घूमने लगती हैं, तब वो ज़ुबान पैदा होती है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल।
उस ज़ुबान में हिंदी का गद्य साहित्य लिखा जा रहा है, लंबे अरसे से लिखा जा रहा है। हाँ, हम हिंदी के विश्लेषण परक लेखन से ये उम्मीद नहीं कर सकते कि वो उसी आम फहम ज़ुबान में रहे, क्योंकि उसकी मजबूरियां हैं। उसको विश्लेषण में उतरना है और विश्लेषण के लिए उसको अवधारणात्मक शब्दावली का इस्तेमाल करना है। तो मेरी सबसे प्राथमिकता वाली ज़ुबान तो वो है जो आम फहम है, जो हिंदुस्तानी है, जिसमें उर्दू के शब्द और संस्कृत के शब्द और पश्तो के शब्द सब आते हैं, अपनी गति के साथ आते हैं, और जहाँ मुझे जो उचित लगता है मैं इस्तेमाल करता हूँ।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
मैं भी अभी आपके साथ बात कर रहा हूँ तो शायद मेरी ज़ुबान में वो चीज़ झलक रही है, आ, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि यही आदर्श ज़ुबान है, इसी को होना चाहिए।
हम्म हम्म।
वो ज़रूरत के हिसाब से बदलती रहेगी। मुझे उस मुंबईया बोली से कोई परहेज़ नहीं है जिसमें कि जा रहेला है और खा रहेला है इस्तेमाल होती है।
बिल्कुल।
<laughs> और मैं कतई ये नहीं कहूँगा कि उसका स्टैंडर्डाइजेशन कर दिया जाए।
हम्म हम्म।
मैंने पहले एक लेख लिखा था, उसमें बताया भी था कि फणीश्वरनाथ रेणु का मैला आंचल जब छप कर आया, अब, अब उसका जो उसका उस, उसका प्रूफ जब पढ़ने के लिए दिया गया किसी प्रूफ रीडर को, तो उन्होंने उसके सारे देसी शब्दों का मानकीकरण कर दिया और गिरफ्त को गिरफ्तार कर दिया, हाँ, जिंदा बाघ को जिंदाबाद कर दिया।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हाँ हाँ हम्म हम्म।
तो रेणु की भाषा की खूबसूरती नष्ट हुई। इसलिए तमाम तरह की जुबानें अपनी अपनी जगह पर उपयोगी हैं। हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कि जो सरकारी हिंदी चल रही है, जिसको हम राजभाषा के रूप में जानते हैं, वो बिल्कुल जनता से कटी हुई भाषा है।
बिल्कुल।
उस भाषा ने अपना कोई मकसद हासिल नहीं किया है।
हम्म।
ये वो भाषा है जो सबवे को भूमिगत पैदल पार पथ कहती है। आप सोचिए कि कोई भी व्यक्ति ये कहेगा आपसे कि वहाँ भूमिगत पैदल पार पथ मिल जाएगा, आप उससे चले जाइए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह की भाषा ने सबसे अधिक नुकसान पहुंचाया है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि हिंदी जहाँ लोकप्रिय माध्यमों में जाती है, वहाँ इस तरह की ज़ुबान का वो सबसे पहले प्रतिरोध करती है।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।
एक सबसे ज़रूरी बात, भाषाएं क्या हो जिसमें सब शामिल हो जाएं, यानी कि जो लोकतांत्रिक है वही सबसे सुंदर भाषा है। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.